हाँ जी माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Bills of Exchange में अकाउंटिंग एंट्रीज कैसे पास की जाती हैं। बच्चे कह रहे हैं ठीक है सर, तो आप हमें सिखाइए कि कैसे हम एंट्रीज पास करते हैं। तो बेटे मेरे साथ-साथ हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और फिर क्वेश्चन के हेल्प से ही हम लोग एंट्रीज भी सीखेंगे। ठीक है जी, तो आइए बेटे मेरे साथ-साथ पहले तो सभी स्टूडेंट्स नोट करना शुरू करेंगे। सर पहले तो चैप्टर का नाम बताइए। मैंने कहा चैप्टर का नाम था Bills of Exchange, और मैं इसमें एक एग्जाम्पल लेकर के आपको बात समझाऊँगा। ठीक है जी, तो ये एग्जाम्पल है मेरे पास question number 1, page number 15.38। आपको देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी, आप समझते जाइए। बेटे एक तो व्यक्ति है मनीष और एक है कुमार। ठीक है जी, लिखा है Manish sold goods to Kumar. Manish ने कुमार को गुड्स सोल्ड किए, goods sold for rupees 10,000 and draw upon him a bill for the amount payable 3 months after date. Bill बनाया 3 मंथ्स आफ्टर डेट। ठीक है जी, पहले तो मनीष ने कुमार को गुड्स सेल किए, फिर मनीष ने एक बिल बनाया कुमार के ऊपर जो कि पेबल था 3 मंथ्स आफ्टर डेट। ठीक है जी, मनीष ने ये बिल एक्सेप्ट किया, बिल एक्सेप्ट किया और मनीष को दे दिया। ठीक है जी, और फिर ड्यू डेट पर उसने मनीष को इस बिल की पेमेंट भी दे दी।
ठीक है, pass journal entries in the books of both the parties. तो हम इन सारी घटनाओं की एंट्रीज पास करेंगे। एक घटना हुई थी कि गुड्स सेल हुए थे, दूसरी घटना हुई थी जब बिल बना था। तो बेटे बिल बनाने पर एंट्री नहीं करते, बिल को जब एक्सेप्ट किया तब एंट्री करेंगे। और तीसरी जब उसकी पेमेंट हुई। ये तीन एंट्रीज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं। आइए और मेरे साथ साथ सभी बच्चे बनाना शुरू करेंगे। मैंने ये बीच में एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है जी। और बल्कि सर ज्यादा बढ़िया तो रहता आप इसे ऐसे समझा देते। मैंने कहा ठीक है मैं आपको ऐसे समझा देता हूं। चलिए ये लीजिए, जैसे बच्चे खुश ऐसे मैं खुश। यहां पर मैंने लिखा ट्रांजैक्शंस, यहां लिखा बुक्स ऑफ मनीष। मतलब एक तो ये बताऊंगा कि मनीष कौन-कौन सी एंट्रीज बनाएगा और एक सिखाऊंगा बुक्स ऑफ कुमार। ठीक है सर बताइए, बताओ सबसे पहली घटना क्या हुई? सर जब मनीष ने गुड्स सोल्ड किए कुमार को दस हजार रुपए के, ठीक है जी, Manish sold goods to Kumar. बताइए मनीष ने कुमार को गुड्स सेल किए तो सर मनीष की बुक्स में जो एंट्री बनेगी हम बताएंगे। मैंने कहा ठीक है आप बताओ। सर मनीष ने गुड्स बेचे ना कुमार को तो एंट्री हो जाएगी Kumar account debit to sales. मैंने कहा वेरी वेरी गुड, लीजिए बेटे। और सर ये क्या एंट्री डालेगा कुमार, तो कुमार ने परचेज किया है तो purchase account debit to Manish ten thousand और टेन थाउजेंड। यानी कि बेटे पहली ट्रांजैक्शन तो बच्चे कह रहे हैं इस चैप्टर से रिलेटेड थी ही नहीं, ये तो हम पहले से ही जानते थे। ठीक है जी, चलिए पहली घटना सब बच्चों को पता थी। दूसरी घटना, दूसरी घटना थी Kumar accepted bill ड्रॉन बाय मनीष। अब बेटे मैंने आपको इसकी एंट्री सिखानी है कि जब कुमार ने बिल एक्सेप्ट किया मनीष का तो क्या एंट्री होगी। अब समझिए बेटे, ये कौन है? ये मनीष है, ठीक है जी। ये मेरे हाथ में बिल है, कुमार ने इस पर सिग्नेचर किए और सिग्नेचर करके किसको दे दिया? मनीष को। अब पहले मैं मनीष हूं, आप समझिए मेरे पास ये बिल आया है, मेरे पास ये बिल आया है, कहां से आया है? कुमार से आया है। तो बताओ एंट्री क्या होगी? सर आपके पास बिल आया है तो बिल अकाउंट डेबिट किससे आया है? कुमार टू कुमार। अगर मैं आपसे कहता कि मुझे कुमार ने कैश दिया तो मैं कहता कैश आया है, किससे आया है? कुमार से आया है। तो एंट्री क्या हो जाती? Cash account debit to Kumar. अब मैं कह रहा हूं कैश नहीं, मेरे पास क्या आया? मेरे पास तो बिल आया। तो एंट्री क्या होगी? Bill account debit to Kumar. क्या आया? बिल। किससे आया? कुमार से। समझे? तो बेटे इस बिल के, जिस बिल के मुझे पैसे मिलने हैं, इस बिल का नाम हो जाएगा बिल रिसीवेबल। जिस बिल के मनी रिसीव होना है उस बिल का नाम हो जाएगा बिल रिसीवेबल। हाँ, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि इसके अंदर लैंग्वेज इसे Bills of Exchange कह रही हो या इसे प्रॉमिसरी नोट कह रही हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। समझ में आ? मुझे ये बिल मिला है और इसके पैसे मुझे मिलेंगे तो इसका नाम हो जाएगा बिल रिसीवेबल। तो पहली एंट्री में डालूंगा बिल रिसीवेबल डेबिट, किससे मिला? सर ये मिला कुमार से। लीजिए बेटे ये एंट्री बन गई B R account debit to Kumar. अब कुमार के पास चलते हैं। कुमार, मैं कुमार हूं। अब अब बेटे मैं कुमार हूं, मैंने ये बिल किसको दे दिया? ये बिल मैंने मनीष को दे दिया। मैं कुमार हूं, मैंने बिल मनीष को दे दिया, तो ये मुझसे चला गया किसके पास? मनीष के पास। तो मैं कहूंगा मनीष तू रिसीवर है, इसीलिए Manish account debit to bills payable account. बच्चे कह रहे हैं अच्छा, इसका मतलब ये कि जिसे बिल के पैसे मिलने हैं वो इसका नाम रख देगा बिल रिसीवेबल, और जिसे इस बिल की पेमेंट देनी है वो इसका नाम रख देगा बिल्स पेबल। बताइए बात समझ में हो गई? यस सर। बिल आएगा डेबिट, बिल जाएगा क्रेडिट। ठीक ठीक है सर। अब क्या हो गया नंबर तीन, when The bill is honoured. बेटे when the bill is honoured, अब बेटे मेरा ये बिल ऑनर्ड हो गया, ठीक है जी, ये बिल मेरा ऑनर्ड हो गया। अब बताइए बिल ऑनर्ड हो गया तो क्या एंट्री होनी चाहिए? ऑनर्ड होने का मतलब क्या होता है? ऑनर्ड होने का मतलब ये होता है कि तीन महीने पूरे हो गए, तीन महीने के बाद मैंने फोन लगाया, मैंने कहा हेलो कुमार, तुम्हें याद है तुमने मुझे एक कागज पे लिख के दिया हुआ है कि तुम मुझे पैसे दोगे? कुमार कह रहे हाँ हाँ याद है, लाओ ये कागज लाओ और पैसे ले जाओ। तो बेटे मैंने, अब मैं मनीष हूं, मैंने ये कागज वापस कर दिया और बदले में मैंने पैसे गिन लिए। समझ में आ? तो क्या एंट्री होगी सर? अब आपके पास पैसे आए डेबिट, बिल चला गया तो क्रेडिट। बोलो एंट्री क्या होगी सर? एंट्री होगी अगर पैसे आए हैं कैश में तो कैश डेबिट, बैंक में आए हैं तो बैंक डेबिट। ये लीजिए टू बी आर। क्या बताएं ये बात आपको समझ में आई? मैंने कैश ले लिया और ये बिल मैंने वापस कर दिया। अब सर कुमार के पास चलते हैं। कुमार कह रहे लाओ जी लाओ, बिल लाओ पैसे ले जाओ। तो भाई बिल आया, बिल पेबल डेबिट, और पैसे चले गए तो पैसे क्रेडिट। तो मुझे बताएं क्या एंट्री लिखूं सर? अब आप एंट्री लिखोगे bills payable debit to cash या टू बैंक। मैंने कहा वेरी वेरी गुड। बताइए क्या आपको थोड़ी थोड़ी बातें समझ में आनी शुरू हुई? समझ में आई? यस सर। क्या क्या समझ में आया सर? हम बताते हैं। पहली बात तो ये कि इस बिल के पैसे जिसे मिलने हैं वो इसे बुलाता है बिल्स रिसीवेबल। ठीक है सर। जिसने इस बिल के पैसे देने हैं वो बुलाता है बिल्स पेबल। ठीक है सर, समझ में आ गया। बिल्स रिसीवेबल मेरे पास एसेट होगा और बिल्स पेबल लाइबिलिटी होगा। सर ये भी समझ में आ गया। जिसके पैसे मिलने हैं वो एसेट्स है, जिसके पैसे देने हैं वो लाइबिलिटी है। बिल्कुल ठीक। तो बेटे जब ये बिल एक्सेप्ट हुआ तो ये मेरे लिए एसेट बन गया, ये मेरे लिए एसेट बन गया, और जिस दिन मैंने इसके पैसे ले लिए ये एसेट मेरा खत्म भी हो गया। समझा? ऐसे ही लाइबिलिटी, जब मैंने इसे एक्सेप्ट किया तो ये मेरी लाइबिलिटी बन गई, और जब मैंने इसकी पेमेंट दे दी ये लाइबिलिटी मेरी खत्म हो गई। बोलिए समझ में आई? Yes sir.
आइए जी, अब मेरे साथ साथ सभी बच्चे कुछ और बातें भी मेरे साथ साथ नोट करेंगे, ठीक है जी। हाँ सर, आइए। अब मैं आपको कंसेप्ट सिखाने जा रहा हूं। पहले तो मैंने एग्जाम्पल करवा दिया ना, एग्जाम्पल की मदद से पहले मैंने आपको थोड़ी बहुत बातें बता दी। अब मैं आपको और सारी बातें डिटेल में नोट करवाने जा रहा हूं। लिखिए बेटे, मैं अभी आपके साथ बिल्कुल सिंपल सी बातें करने जा रहा हूं। तो मैंने लिखा ऊपर हेडिंग जर्नल एंट्रीज, मैं यहां लिखूंगा ट्रांजैक्शन, मैं यहां लिखूंगा बुक्स ऑफ, आप इसे ड्रॉअर कहिए, टेक्निकल नाम ड्रॉअर है, या आप इसे सेलर कहिए, या फिर आप इसे क्रेडिटर भी कह सकते हैं। इसे आप बुक्स ऑफ Drawee कह सकते हैं, आप इसे बुक्स ऑफ बायर भी कह सकते हैं, ठीक है जी, और आप इसे बुक्स ऑफ डेटर भी कह सकते हैं। ये Drawee कहिए या डेटर कहिए, एक ही बात होगी, ठीक है जी। Transaction number one, when goods are sold oblique purchased. हालांकि बेटे ये वाली एंट्री मेरी इस चैप्टर से जुड़ी हुई नहीं है, लेकिन फिर भी अगर ये एंट्री मुझे बताई जाएगी तो मैं इसकी एंट्री डाला करूंगा। जब ये मुझे नहीं बताई जाएगी आगे चल के तो मैं ये एंट्री नहीं लिखा करूंगा। हाँ, अगर क्वेश्चन सबसे पहले कहता है कि गुड्स सोल्ड किए गए तो मैं गुड्स सेल की और गुड्स परचेज की एंट्री भी डालूंगा। इसने गुड्स सेल किए तो ये एंट्री डालेगा buyer account debit to sales account being goods sold. Sir ये क्या एंट्री डालेगा? अब बेटे ये एंट्री डालेगा, इसने परचेज किया है तो ये एंट्री लिखेगा purchase account debit to supplier, मतलब सेलर। ठीक है सर, हाँ जी सर, पहली एंट्री समझ में आ गई, क्योंकि पहली एंट्री तो हम पता नहीं कब से बनाते आ रहे हैं। मैंने कहा वेरी वेरी गुड।
अब पहली एंट्री का मतलब ये थोड़ी ना है कि सर हमें दूसरी समझ में नहीं आई, हमें दूसरी समझ में आ गई। When the bill is drawn and accepted, समझ में आया? बड़ी बात है बिल का एक्सेप्ट किया जाना। <clears throat> तो जिस दिन बिल को एक्सेप्ट किया जाएगा उस दिन ये बिल पिक्चर में आएगा। ठीक है जी, जिस दिन ये बिल पिक्चर में आएगा तो बेटे ये इसको बुलाएगा bills receivable, bills receivable debit. और ये किससे आया? ये आया मेरे Drawee से या मेरे डेटर से। हाँ जी हाँ सर, ये एंट्री समझ में आ गई। बिल आया किससे आया? Drawee से। यहां पर बताएं ये क्या एंट्री डालेगा? सर इसने तो बिल दिया है ड्रॉर को, तो एंट्री हो जाएगी drawer account debit to bill payable being bill accepted और बीइंग बिल एक्सेप्टेड। ठीक है जी, एक ने अपने पास एसेट बना लिया और दूसरे ने अपने पास लाइबिलिटी बना ली। ठीक है सर, ये भी समझ में आ गया। मैंने कहा वेरी वेरी गुड। अब बेटे मेरे साथ साथ सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि थर्ड केस, थर्ड केस का ए पार्ट। अब यहां पर दो बातें हो सकती हैं। पहला part, if the bill is honoured on the due date, if the bill is honoured on the due date. ठीक है सर, बिल ऑनर्ड होने का मतलब बताइए। बिल ऑनर्ड होने का मतलब है कि जो हमने बातें लिखी थी उसका सम्मान कर दिया, आदर कर दिया। मतलब ये कि मुझे बिल के पैसे मिल गए, तो पैसे आ गए और बिल चला गया। बताइए एंट्री क्या होगी? सर पैसे आ गए तो कैश आया है तो कैश, और बैंक में आए हैं तो bank debit to B R. और इसने पैसे दे दिए ना, तो ये क्या एंट्री लिखेगा? ये एंट्री लिखेगा इसके पास बिल्स की लाइबिलिटी खत्म, bills payable debit to cash या टू बैंक।
बच्चे कह रहे हैं ठीक है सर, ये बात हमें समझ में आ गई। मैंने कहा वेरी वेरी गुड, ठीक है जी। अब सर एक बात बताइए, आपने थ्री ए क्यों लिखा? मैंने कहा मैं बताता हूं कि मैंने थ्री ए क्यों लिखा। क्योंकि ऐसा जरूरी नहीं था कि भाई Drawee हमेशा बिल की पेमेंट दे दे। अच्छा तो सर क्या आप ये कहना चाहते हो कि ऐसा भी हो सकता है कि Drawee इसकी पेमेंट ना दे पाए? मैंने कहा हो सकता है, उसके पास पैसे की व्यवस्था नहीं थी, उसने कहा सर मैं आपको पैसे नहीं दे सकता। मैंने कहा भाई तो ये जो तूने बात लिखी थी ये तो गलत हो गई। इसको बोलते हैं कि बिल डिसऑनर हो गया। समझ में आया? क्या हो गया? बिल डिसऑनर हो गया। मेरी बात सभी बच्चे ध्यान से समझना। मैंने तीन महीने पहले किसी को सामान बेचा था, उसने मुझे ये कागज लिख करके एक्सेप्ट करके दिया था कि मैं तीन महीने के बाद पेमेंट दूंगा। अब व्यापार है बेटे, तीन महीने के बाद मैंने कहा लो अपना कागज पकड़ो और पैसे दे दो। उसने कागज लिया और पैसे दे दिए, तो इसे बोलते हैं ऑनर्ड। ये तो ऑनर्ड हो गया। एक केस और हो सकता है कि मैंने उसको बिल दिया और मैंने कहा लाइए पेमेंट दीजिए, तो वो कह रहा है कि भाई मेरे पास तो पेमेंट नहीं है। तो ये क्या हो गया सर? ये तो डिसऑनर्ड हो गया। क्या हो गया? डिसऑनर्ड हो गया। बच्चा कह रहा है अच्छा सर क्या बिल डिसऑनर भी हो जाता है? यस, व्यापार है बेटे, बिल डिसऑनर भी हो सकता है। अब सर बिल डिसऑनर हो गया तो क्या एंट्री होगी? ठीक है जी, अब मैं कलर चेंज करके लिखूंगा थ्री का B part, when the bill is dishonoured. अब बेटे ये बिल, ये बिल डिसऑनर हो गया, अब ये मेरे किसी काम का नहीं रहा। समझ में आ? अभी बेटे आप एंट्री नोट मत करना, मेरी बात समझना। मुझे दरअसल अब इतना पार्ट छुपाना है। पहले तो मान लीजिए मैं यहां तक हूं, ये एंट्री बनी, ये एंट्री बनी। अब ड्यू डेट पर बेटे मुझे इस बिल की पेमेंट नहीं मिली, तो मैं कहूंगा कि ठीक है भाई ये बिल खत्म हो गया और डेटर वापस बन गया, मतलब इस एंट्री को मैं रिवर्स कर दूंगा। समझ में आ? मैं कहूंगा कि भाई तुम्हें मुझे टेन थाउजेंड रुपीज देने होंगे, तुमने जो प्रॉमिस किया था वो तो बेकार हो गया, अब ये कागज किसी काम का नहीं रहा, मैं इसे खत्म कर दूंगा और इसके बदले वापस अपने डेटर को अपनी किताबों में रिकॉर्ड कर लूंगा। समझ में आ? मैंने कहा डेटर मैं तुझे वापस अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करूंगा, तो बेटे ये वाली एंट्री रिवर्स हो जाएगी।
समझा? ये वाली एंट्री रिवर्स हो जाएगी। तो बताइए, आप अभी नोट नहीं कर रहे, पहले मुझे नोट करने दीजिए। अब बेटे इस एंट्री को मैंने रिवर्स किया, मैंने कहा Drawee account debit to bills receivable account. बात समझ में आई? ये एंट्री जो मुझे बिल मिला था ये एंट्री रिवर्स हो गई। अब आप इसे मत पढ़ना, ये बीच की एंट्री छोड़ दो। ये बिल मिला था, पेमेंट इसकी हुई नहीं ड्यू डेट पर, तो एंट्री वापस खत्म हो गई। इसका मतलब ये कि ये बिल तो अब बेकार हो गया और वापस मैंने डेटर को रिकॉर्ड कर लिया कि भाई अब तुझसे पैसे लेने हैं। सर इसका मतलब ये कि मेरा Drawee भी इस एंट्री को रिवर्स करेगा। मैंने कहा यस, Drawee भी इस एंट्री को रिवर्स करेगा। समझ में आ? यानी ये क्या एंट्री बनाएगा? ये एंट्री बनाएगा बिल्स पेबल डेबिट, फिर एक लाइन मैंने छोड़ दी है, bills payable account debit to drawer कहिए या क्रेडिटर कहिए। ठीक है जी। अब सर क्या हम इसको नोट कर ले? मैंने कहा नहीं, पहले आप इतनी सी बात को समझिए, अभी आपने नोट नहीं करना, नोट बाद में करेंगे। बच्चों ने कहा सर ठीक है, हमने इतनी बात समझ ली, अब आप हमें एक काम कीजिए, इस पर एक क्वेश्चन कराइए। मैंने कहा ठीक है, हम क्वेश्चन नंबर 11 करने जा रहे हैं। आइए जी क्वेश्चन नंबर 11। तो पहले मैं अपने पास फॉर्मेट ड्रॉ कर लूं। बच्चों ने कहा हाँ सर आप फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए। अच्छा जी, मैं पहले आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 11। यहां आएँगी ट्रांजैक्शन, यहां आएँगी बुक्स ऑफ ड्रॉर, इसी को हम कहते हैं बुक्स ऑफ सेलर, और यहां आएँगी बुक्स ऑफ Drawee।
Books of Drawee, Drawee का मतलब होता है books of buyer. Number one, यहां लिखा है Ram draws a bill on Shyam. तो बेटे ये बुक्स ऑफ राम है और ये बुक्स ऑफ श्याम है, ठीक है सर। हाँ जी, ट्रांजैक्शन क्या है? ट्रांजैक्शन दी हुई है Ram draws a bill on Shyam on fifteenth September for three months. अब मैं डेट्स को भी ध्यान में रखने वाला हूं, ठीक है, सभी बच्चे मेरे साथ साथ बात को ध्यान देंगे। अब मैं डेट्स को भी ध्यान में रखूंगा, ठीक है जी। पहले राम की बुक से बात करते हैं। अब देखो यहां पर सेल परचेज की ट्रांजैक्शन नहीं दी, तो सेल परचेज की ट्रांजैक्शन छोड़ो, सीधा मुद्दे पर आओ। राम ने बिल लिखा किस पर? श्याम पर, और श्याम ने इसको एक्सेप्ट करके दिया राम को। तो बताओ राम की बुक्स में एंट्री क्या होगी? सर यहां पर एंट्री हो जाएगी बिल्स रिसीवेबल डेबिट, किससे मिला? श्याम से, बीइंग बी आर रिसीव्ड। ये कितने का बिल था सर? ये बिल था टू थाउजेंड का। तो यहां लिखिए टू थाउजेंड, यहां लिखिए टू थाउजेंड, यहां डेट लिखेंगे फिफ्टीन सितंबर। इसकी बुक्स में एंट्री बताइए सर। इसने राम को बिल दिया तो फिफ्टीन सितंबर को ये एंट्री लिख देगा Ram account debit to bills payable account. अब मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, ठीक है, आप एग्जाम में पूरा लिखना। समझ में आ? यस सर, पहली एंट्री समझ में आ गई। अब सर ये बताइए इसकी ड्यू डेट क्या होगी? मैंने कहा आप बताइए ड्यू डेट क्या होगी। देखो अब इसकी ड्यू डेट बनती है पंद्रह सितंबर जमा तीन महीने जमा तीन दिन। सर पिछले क्वेश्चन में ड्यू डेट क्यों नहीं निकाली थी? क्योंकि बेटे पिछले क्वेश्चन में तो डेट दी नहीं हुई थी, है जी। अब सर आप सीधा क्वेश्चन नंबर वन के बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन पर छलांग लगा लाए। मैंने कहा ठीक है जी, क्या हो गया सर? नौ महीने में तीन महीने जोड़े तो बारह महीने, पंद्रह दिसंबर और तीन अट्ठारह दिसंबर। मैंने कहा ठीक, अब डेट होगी अट्ठारह दिसंबर। यहां लिखा है Shyam Shyam failed to pay the bill on maturity. Shyam maturity पर बिल की पेमेंट नहीं दे पाया, तो मैंने आपको क्या कहा कि ये एंट्री बेकार हो गई, मेरा बी आर कैंसिल हो जाएगा और मैं श्याम को रिकॉर्ड कर दूंगा डेटर। तो 18 दिसंबर को, सॉरी 18 दिसंबर को मैं एंट्री क्या डालूंगा, Shyam account debit to B R 2000 2000 being bill dishonoured. इसका मतलब आपको समझ में आया बेटे? जिस दिन बिल बना उस दिन तो मैंने इसे क्रिएट कर दिया अपने पास एसेट, और मैच्योरिटी की डेट पर ये एसेट बी आर तो खत्म होगा ही होगा। अब डिपेंड ये करता है कि बी आर खत्म होके मुझे कैश मिल गया या बी आर के बदले मैं वापस डेटर को बनाता हूं। समझ में आया? एक बात आप बड़ी क्लैरिटी से समझ लीजिए कि भाई ड्यू डेट पर इस बिल को खत्म होना ही होना है। अगर इसके बदले पेमेंट मिल गई है तो ये कैश में बदल जाएगा, अगर इसके बदले पेमेंट नहीं मिली तो ये डेटर बन जाएगा। समझ में आया? Yes sir. यहां पर सर क्या एंट्री बनेगी? तो भाई यहां पर बिल खत्म हो गया और वापस क्रेडिटर बन गया, तो एंट्री हो गई bills payable debit to Ram account 2000 2000। समझ में आया सर? ये तो आसान था, फिर भला आपने हमें एंट्री नोट करने से क्यों रोक दिया? मैंने कहा रुकिए बेटे, जल्दी की क्या बात है, आप नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, जल्दी करने की जरूरत नहीं है। ठीक है सर। बीइंग बिल डिसऑनर्ड, ठीक है सर। अब सर क्वेश्चन नंबर 12 करेंगे। मैंने कहा ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर 12 करें। अब लिखा है ऑन ट्वेंटियथ मार्च 2013, अब मुझे डेट दी हुई है ट्वेंटियथ मार्च 2013 को, Naresh sold goods to Kailash.
Naresh sold goods to Kailash. Naresh sold goods to Kailash. ठीक है जी, तो पहले तो मैं इसकी एंट्री डाल लूं। समझ में आया? ये किसकी बुक्स हो गई? ये बुक्स हो गई मेरे पास नरेश की, और ये बुक्स हो गई मेरे पास कैलाश की। Naresh sold goods to Kailash, तो एंट्री हो जाएगी sir Kailash account debit to sales 1250 1250, twentieth March को बीइंग गुड्स सोल्ड। सर हम बताएं कैलाश की एंट्री बनाएगा? मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, कैलाश की एंट्री बताइए। सर वो तो परचेज की एंट्री बनाएगा। Purchase account debit to Naresh, उसने परचेज की है 1250, 1250, डेट वही twentieth March, being goods purchased. Sir very very good, अब क्या करना है? मैंने कहा ठीक है, अब आगे क्या लिखा है? Taking a bill at 3 month for the amount, और 3 महीने का बिल भी बना लिया, तो इसी डेट पर बिल भी बना देते हैं। ठीक है जी, हम लिख देते हैं 20 मार्च को ही बिल ड्रॉ हुआ और कुछ नहीं दिया, तो हम कहेंगे कि बिल उसी दिन एक्सेप्टेड भी हो गया। 20 मार्च को बिल ड्रॉन एंड एक्सेप्टेड, ठीक है जी, bill drawn and accepted. Sir bill drawn and accepted की एंट्री क्या डलेगी? मैंने कहा बताइए बिल ड्रॉन एंड एक्सेप्टेड की एंट्री क्या डलेगी? सर ये तो अपने पास बिल्स रिसीवेबल डेबिट कर देगा, bills receivable debit to Kailash 1250 1250 being bill drawn. और सर ये क्या एंट्री बनाएगा? मैंने कहा बताओ 20 मार्च को ये बताओ ये क्या एंट्री बनाएगा?
ठीक है जी, ये एंट्री बनाएगा sir Naresh account debit to bills payable, Naresh account debit to bills payable 1250 और 1250। अब बेटे मेरे पास काम की एंट्री आने वाली है, सभी बच्चे ध्यान रखेंगे, काम की एंट्री अब है। सर अब क्या नया हो गया? मैंने कहा आइए मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर कुछ नया हो गया। देखिए क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर 12 में बच्चे पढ़ रहे हैं। यहां पर on maturity the bill was dishonoured. पहली बात तो बेटे ध्यान देने वाली ये है कि वो ये कह रहा है कि भाई मैच्योरिटी पर बिल डिसऑनर हो गया, और फिर आगे कुछ नई बातें लिख रहा है कि Naresh paid rupees ten as noting charges. ठीक है जी, on maturity the bill was dishonoured, Naresh paid ten as noting charges. अब सर पहले तो इसकी मैच्योरिटी निकालें। मैंने कहा ये इसकी मैच्योरिटी निकालें। इसकी मैच्योरिटी होगी बेटे twentieth March plus three month plus three days, तो अप्रैल मई जून, इसका मतलब 23 जून को ये बिल डिसऑनर्ड हो गया, मतलब इसकी पेमेंट मिल नहीं पाई। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा सभी बच्चे, इसमें अभी एक नई बात है, नोटिंग चार्जेस क्या होते हैं जो कि मुझे आपको समझाने हैं। आइए जी, सभी बच्चे मेरे साथ साथ यहां पर कंसंट्रेट करने वाले हैं। बेटे ये बिल, इसकी ड्यू डेट आई और ये बिल लेकर के मैं कैलाश के पास गया। कैलाश ने कहा जी मेरे पास तो इसके पैसे हैं नहीं। अब बताइए बेटे, इसका मतलब तो ये हो गया ना कि नरेश ने जो मुझसे प्रॉमिस किया था वो प्रॉमिस तो उसने झूठा कर दिया, उसने प्रॉमिस को निभाने से इंकार कर दिया। अब मैंने, ये मेरे ऊपर है, मैंने कहा छोड़ो इस बात को सीरियसली क्या लेना, नरेश मेरा दोस्त है, मैं फोन करूंगा पैसे दे देगा। कई बार ना व्यापार में इंसान कहता है कि भाई पैसे नहीं दिए तो इस बात को ना सीरियसली लिया जाए। मतलब ये कि मैं एक वकील के पास भी जाना चाहता हूं, मैं वकील साहब से कहना चाहता हूं देखो वकील साहब मेरा एक क्लाइंट है, उसका नाम है नरेश, और नरेश ने मुझे इसके पैसे देने से इंकार कर दिया है। मैं कोर्ट में जाकर के नरेश को समन भिजवाना चाहता हूं, चिट्ठी भिजवाना चाहता हूं कि उसने अपना वायदा तोड़ा है।
अब मैंने कहा बेटे, वकील साहब ने कहा अच्छा ये बताओ, मैं जज साहब के पास आपका केस लेके जाता हूं, ये साबित कैसे करोगे कि आप नरेश के पास पैसे लेने गए थे? मैं कह रहा हूं साबित कैसे करूंगा? उन्होंने कहा कि भाई जज साहब के सामने ये कैलाश आएगा और ये कहेगा जी मेरे पास तो नरेश पैसे लेने आया ही नहीं, पैसे लेने आता तो मैं दे देता। अब नरेश ने कहा है मतलब कैलाश मना भी तो कर सकता है, बात तो सही है। यानी पहले तो वकील साहब कह रहे हैं कि पहले तो इस बात का प्रूफ लेकर आओ, पहले तो इस बात का प्रूफ लेके आओ कि वाक्य में कैलाश ने इसे देने से मना किया है। मैंने कहा प्रूफ कैसे लेके आऊं? अब आप बताइए, इसका प्रूफ तो लाना पड़ेगा ना कि कैलाश ने पैसे देने से वाकई में मना किया है। मैंने कहा अच्छा वकील साहब आप बताओ प्रूफ कैसे लेके आऊं? उन्होंने कहा कि एक काम कीजिए, कोर्ट के बाहर ना कुछ लोग बैठे होते हैं जिनके पास अथॉरिटी होती है कि वो आपके साथ जाएंगे, कैलाश के दफ्तर में जाएंगे और आपको कहेंगे कि अब आप कैलाश से मेरी प्रेजेंस में एक बार फिर पैसे मांगिए। मैं कहूंगा ठीक है, मैंने मांगा, और अगर उस समय कैलाश ने देने से वाकई में मना किया तो वो व्यक्ति कहता है कि मैं इसके ऊपर मोहर लगा के इस पे साइन कर दूंगा कि वाकई में मेरे सामने में कैलाश ने मना किया था, और कोर्ट के अंदर आके गवाही भी दूंगा कि हां जज साहब कैलाश ने मना किया था। मैंने कहा अच्छा, दोबारा से वापस चलते हैं। मैं कहां गया? मैं तो अपने वकील साहब के पास गया। मैंने कहा वकील साहब मुझे कैलाश के ऊपर केस करना है। वकील साहब ने कहा पहले प्रमाण लेके आओ। मैं प्रमाण लाने के लिए कोर्ट के बाहर एक व्यक्ति को हाथ से पकड़ के ले गया। मैंने कहा जी मेरे साथ चलो। मैं उसे ले गया और मैंने उसके सामने में कैलाश से कहा कैलाश इस बिल के पैसे देते हो या नहीं देते? उसने कहा नहीं दे सकता, पैसे नहीं है। मैंने कहा देखो आपके सामने मना कर रहा है। उन्होंने कहा ठीक है, इस पे साइन करता हूं, मोहर लगा देता हूं, हां मेरी प्रेजेंस में मना किया गया, अब आप कोर्ट में जा सकते हैं। अब मैंने कहा लाओ जी ये बिल दो, स्टैंप लगा के मुझे दो। उसने कहा रुको भाई, मैं आपके साथ गया हूं तो मेरी फीस कौन देगा? बताओ ना, मैं आपके साथ गया हूं तो मेरी फीस भी तो मुझे मिलनी चाहिए ना। मैंने कहा यार बात तो आपकी ठीक है, बताओ कितनी फीस है? उन्होंने कहा मेरी इतनी फीस होगी। मैंने जेब से पैसे निकाले, मैंने कहा लो भाई लो, ये पैसे मैंने उनको दे दिए। मैंने कहा लो पैसे ले जाओ।
अब मैं वकील साहब के पास आया, मैंने कहा वकील साहब आपके प्रमाण के चक्कर में मेरे तो पैसे खर्च हो गए। वकील साहब कहते हैं घबराते क्यों हो, ये पैसे आपकी गलती से खर्च नहीं हुए, ये पैसे कैलाश की गलती से खर्च हुए हैं। तो आपने जो आज एक्स्ट्रा पैसे भर दिए हैं ना, ये पैसे भी आपको कैलाश से वापस मिलेंगे। समझ में आया? यानी ये पैसे तो मैं देता हूं, लेकिन इसका भुगतान भी कोर्ट किससे करवाएगा? कैलाश से ही करवाएगा। समझ में आया? अब बेटे जिस व्यक्ति को मैं पकड़ के अपने साथ लेकर गया था ना, उसको बोलते हैं नोटरी पब्लिक। क्या नाम बोला मैंने? Notary public. हाँ, वो ना पब्लिक की मदद के लिए बैठे होते हैं, इसलिए उनको बोला जाता है नोटरी पब्लिक। और वो जो बेटे उसने मेरे से पैसे लिए थे ना, इस बिल के ऊपर मोहर लगा के साइन करने के, उसको बोलते हैं नोटिंग चार्जेस। समझ में आया? इसका मतलब अगर बिल डिसऑनर हो जाए तो मुझे अपने साथ ले जाना पड़ता है पकड़ के नोटरी पब्लिक को, और नोटरी पब्लिक भी मुझसे पैसे मांगता है, <clears throat> उसे बोलते हैं नोटिंग चार्जेस। अब सवाल यह है, क्या नोटिंग चार्जेस मेरा खर्चा हो गया? Answer is no, noting charges मेरा खर्चा नहीं है। सर क्यों? पैसे तो आपने दिए, देने से क्या होता है? मैंने दिए हैं जो कि मुझे कोर्ट वापस दिलवा देगा कैलाश से, इसलिए ये मेरा खर्चा नहीं है। समझ में आई? हाँ सर, ये बात हमें समझ में आ गई। इसका मतलब अब क्या होगा? आइए जी, बिल डिसऑनर्ड और नोटिंग चार्जेस दिए गए रुपी टेन। तो पहले तो मैं अपना बिल खत्म करूंगा और कैलाश को डेबिट करूंगा। मैंने एंट्री लिख दी Kailash account debit to bill receivable account. जानते हो यहां पर मैंने आपसे कहा था कि रुक जाना, मैं आपको दिखा सकता हूं कि मैंने यहां कहा था नोट मत करना, समझ में आया? Kailash account debit to BR. अब बताइए, मेरा बीआर था बारह सौ पचास रुपए का, और इसमें नई घटना क्या जुड़ गई? नई घटना जुड़ गई मेरे पास नोटिंग चार्जेस। ठीक हो गया? Yes sir. अब बताइए, क्या मैंने नोटिंग चार्जेस के पैसे दिए? हाँ सर दिए। तो जब मैंने दिए तो मेरा कैश घट गया, तो मैं यहां लिखूंगा टू कैश।
नोटिंग चार्जेस के लिए कैश गया और मैं कहूँगा कैलाश अब मैं तुमसे 1250 रुपए बिल के लूँगा और 10 रुपए जो मैंने नोटिंग चार्जेस दिए हैं वो लूँगा, यानी तुम्हें अब मुझे 1250 रुपए की बजाय 1260 रुपए देने होंगे। सर पिछले क्वेश्चन के अंदर तो नोटिंग चार्जेस नहीं थे, सिंपल था। मैंने कहा ठीक है, अगर सिंपल बात थी, आपने नोटिंग नहीं कराई तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो डिसऑनर की एंट्री ये होगी। अगर आपने नोटिंग चार्जेस कराई है तो फिर आपको पैसे देने पड़े थे, फिर ये एंट्री ये वाली होगी। अच्छा सर इसका मतलब नोटिंग चार्जेस होना कोई पक्की बात नहीं है। मैंने कहा बिल्कुल पक्की बात नहीं है, ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। अच्छा सर, सर क्या अब हम इसे नोट कर सकते हैं? मैंने कहा हाँ, अब आप इसे नोट कर सकते हैं। यानी अगर बिल डिसऑनर होगा तो एंट्री होती है drawing account debit to BR. लेकिन सर कभी-कभी साथ में कैश भी आ जाता है। कब? अगर नोटिंग चार्जेस हो तो। अब ये एंट्री कंप्लीट हो गई। <clears throat> समझ में आई? हाँ सर समझ में आई। अब चलते हैं किसके पास? अब चलते हैं कैलाश के पास। आइए जी, अब हमने कहा कैलाश तुम सिर्फ यही एंट्री रिवर्स नहीं करोगे, बिल्स पेबल डेबिट एक लाइन छोड़ करके टू नरेश, तुम्हें सिर्फ ये 1250 रुपए बिल्स पेबल के नहीं देने, तुम्हें अब नोटिंग चार्जेस भी अपनी किताबों में डेबिट करना पड़ेगा। यानी ये खर्चा किसका है? ड्रॉई का है, तो ड्रॉई अपनी किताबों में डेबिट करेगा और ड्रॉई कहेगा कि ठीक है 1250 रुपए बिल के और 10 रुपए नोटिंग चार्जेस के नरेश मैं तुम्हें दे दूँगा। बात समझ में आई? यस सर बात समझ में आ गई। अब क्या होगा? अब तो बेटे मैं क्वेश्चन से पूछूँगा कि अब करना क्या है। अब बेटे ये ड्रॉर तो तैयारी करके बैठा है कि भाई मैंने नोटिंग चार्जेस तो करवा ही लिए हैं, अब क्यों ना कैलाश पर केस कर दिया जाए। मैंने कैलाश को फोन किया, मैंने कहा कैलाश तूने मुझे धोखा दे दिया भाई, तेरे ऊपर तो केस करना बनता है। अब कैलाश का फोन आया, कह रहा अच्छा रुक जा, 2-4 दिन रुक जा, मैं तुझे पैसे दे देता हूं, क्यों कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ेगा, अपना भी टाइम वेस्ट करेगा और मेरा भी टाइम वेस्ट करेगा। मैंने कहा मुझे कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना, मुझे तो पैसे चाहिए ना, तू पैसे दे दे। उसने कहा मैं पैसे दे देता हूं, 2-4 दिन रुक जा, कौन सी बड़ी बात है।
और आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन कह रहा है on first of July Kailash cleared his account by paying बारह सौ साठ रुपए। ठीक है जी, एक जुलाई को कैलाश ने पेमेंट दे दी, तो बताइए एक जुलाई को एंट्री क्या होगी? वो तो सिंपल है, एक जुलाई को when payment is made, तो इसे पेमेंट मिल गई, तो ये अपनी बुक्स में सिंपल एंट्री डाल देगा, cash account debit to Kailash, इसे कैलाश से पेमेंट मिल गई। और अब पेमेंट कितनी मिली होगी? बारह सौ साठ रुपए। और सर नरेश अपने पास ये एंट्री डालेगा, तो जिसने पेमेंट दी है वो क्या एंट्री डालेगा? वो डालेगा Naresh account debit to cash बारह सौ साठ रुपए। लीजिए बेटे, ये एंट्री डलेगी। बात समझ में आई? हाँ, इस तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पूरा हो गया। और यहां पर भी हम अपने पास अब कंसेप्ट जो हमने याद करना है उसमें लिख लेंगे यहां पर noting charges debit if any. याद रखना नोटिंग चार्जेस दिए किसने? इसने। जिसने दिए उसकी बुक्स में नोटिंग चार्जेस नाम का खाता नहीं होता, और जिसने दिए नहीं है उसकी बुक्स में मैंने डेबिट किया है। ये बात को आप ध्यान रखेंगे। समझ में आया? ठीक है, ठीक है बेटे। अब मैं आपको बता दूं कि हम जो अब पूरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं उसमें मैंने आपके साथ ज्यादा बातें in the books of drawer करनी है। आप ये समझ करके चलिए कि Drawee के पास एंट्रीज यही हैं और हमारे पास ये जो इतना लंबा चौड़ा अभी चैप्टर बाकी है इसमें मैंने आपके साथ डिस्कस करना है बुक्स ऑफ ड्रॉर। ठीक है जी, हाँ, बहुत सारे केसेस अभी डिस्कस करने हैं। तो आइए जरा जो हमने आज की क्लास में सीखा है उसे जरा फटाफट वाइंड अप कर ले, कंसोलिडेट कर लें। ठीक है जी, आइए चलिए मेरे साथ साथ फटाफट रिवाइज करेंगे। हमने आपको सिखाना है books of buyer, sorry sorry sorry, books of drawer. Drawer तो हमारे पास सेलर होता है। इस चैप्टर में हमारे पास सेलर के साथ ना बहुत डिफरेंट डिफरेंट केसेस के साथ डील करना पड़ेगा। तो आज जो सिखाया है हम उसकी बात आपके साथ करने जा रहे हैं, बस रिवाइज करवाना है जो आज पढ़ाया है।
सबसे पहले तो मैंने कहा अगर क्वेश्चन कह दे when goods are sold, entry बोलो। सर ये तो बहुत आसान एंट्री है, buyer account debit to sales. मैंने कहा ठीक। इसके बाद क्या होगा सर? इसके बाद होता है व्हेन बिल इज ड्रॉन। मैंने कहा बताओ बिल ड्रॉन की एंट्री क्या होती है? सर बिल ड्रॉन की एंट्री होती है B R account debit to Drawee कह लो या बायर कह लो, ठीक है जी। अच्छा इसके बाद क्या होता है सर? इसके बाद हमने दो बातें सीखी हैं, या तो बिल ड्यू डेट पर ऑनर्ड हो जाता है, ऑनर्ड हो जाता है तो मेरे पास एंट्री आ जाती है कैश डेबिट या bank debit to B R. Sir अगर बिल डिसऑनर्ड हो जाता है, बताइए, अब ये मेरे काम की एंट्री होगी ना, मैं इसको कलर चेंज करके लिखना चाहता हूं, बताइए क्या एंट्री होगी सर? अब एंट्री हो जाएगी Drawee debit to B R to cash. Cash कब? अगर नोटिंग चार्जेस हैं तो, समझ में आया? और ये तो बिल का अमाउंट होता है और ये टोटल अमाउंट यहां पर आ जाता है, ठीक है जी। हाँ ये बात आपने समझनी है बेटे कि ड्यू डेट पर हमेशा हमेशा बिल क्रेडिट हो रहा है, ठीक है जी। आज हमने आपको ये सिखाया। सर आपने हमें ड्रॉई की बुक्स भी सिखाई, आइए जी ड्रॉई की बुक्स भी मैं आपको रिवाइज करा दूं। बुक्स ऑफ ड्रॉई में when bill is accepted, sir bill accepted की एंट्री थी drawer account debit to bills payable. मैंने कहा वेरी वेरी गुड। ये जब बिल एक्सेप्ट किया तो ये एंट्री हो गई। उसके बाद क्या हुआ सर? उसके बाद मैच्योरिटी पर या तो ये ऑनर्ड हो जाता है या फिर ये डिसऑनर्ड हो जाता है। अगर ये ऑनर्ड हो जाएगा तो क्या एंट्री होगी बेटे? ऑनर्ड हो जाएगा तो फिर मेरे पास एंट्री हो जाएगी bills payable debit To cash to bank. और अगर ये डिसऑनर्ड हो जाएगा तो फिर मेरे पास एंट्री क्या हो जाएगी? तब भी सर बिल्स पेबल को तो डेबिट करना ही करना है। देखना यह है कि नोटिंग चार्जेस अगर पे किए हैं तो आप उन्हें डेबिट कर देना, ठीक है, और अगर नोटिंग चार्जेस नहीं है तो आप उसे डेबिट मत करना। और होमवर्क के लिए बस ज्यादा से ज्यादा मैं आपको एक आधी इलस्ट्रेशन दे सकता हूं। सर एक आधी इलस्ट्रेशन ही दे दीजिए। <clears throat> इलस्ट्रेशन नंबर 9 होमवर्क जाएगी, इलस्ट्रेशन नंबर 9 और इलस्ट्रेशन नंबर 8, बस बाकी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। <clears throat> ठीक है जी, चलिए bye bye, bye bye, tata.